Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो कैसी चल रही है आप सब लोगों की तैयारी, कैसी चल रही है आप सब लोगों की फार्मेसी? उम्मीद कर रहा हूं मजा आ रहा होगा पढ़ने में, चीजें समझ में आ रही होंगी तो वो पढ़ने में भी मजा आ रहा होगा। तो चलिए चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर फाइव और इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर खत्म हो रहा है ना, गुड। तो आखिरी लेक्चर है हमारे पास medicinal gases. क्या होती हैं medicinal gases? देखो नाम ही बता रहा है, medicinal gases ऐसी गैसेस जो मेडिसिन के तौर पे इस्तेमाल होती हैं। जब कोई इंसान बीमार हो जाता है तो एज ए मेडिसिन के तौर पे जब इस्तेमाल होती हैं तो गैसेस कई सारी हैं, बट अपने कोर्स में सिर्फ ये तीन है। क्लियर है? कौन कौन सी है? Oxygen, O2, CO2 and nitrous oxide N2O। Clear है? शुरू करें। ओके, तो क्या कह रहा है ये medicinal gases हमारे, तो समझते हैं इसको हम लोग। ओके, देखते हैं medicinal gases. Medicinal gases are gases used in medical procedure. जो हमारी मेडिकल प्रोसीजर होती है ड्यूरिंग, uh, कोई पेशेंट वगैरह है जो उसको ठीक कर रहे हैं, उसको हम कहते हैं medical procedure. Some are used for treatment, कुछ यूज होती हैं ट्रीटमेंट के लिए। सम फॉर एनेस्थीसिया, कुछ एज ए एनेस्थीसिया इस्तेमाल होती हैं। And some for driving medical devices, कुछ इस्तेमाल होती है मेडिकल डिवाइसेस को चलाने के लिए। ठीक है, मेडिकल डिवाइसेस चलाने के लिए हम देखेंगे CO2 का इस्तेमाल होता है, समझेंगे उसे बाद में। एंड टूल्स, टूल्स मतलब औजार। There are seven kinds of gases, सात प्रकार की गैसेस हैं जो एज अ medicinal gases इस्तेमाल होती हैं, बट अपने कोर्स में केवल तीन है, हम वही तीन पढ़ेंगे। कौन कौन सी है? Oxygen, nitrogen, nitrous oxide, argon, helium, carbon dioxide and compressed air. तो देख सकते हैं काफी सारी, अ, गैसेस हैं जो एज ए मेडिसिन इस्तेमाल होती हैं। तो आओ शुरुआत करते हैं हम लोग कहां से? ऑक्सीजन से। कहां से इस्तेमाल करें, शुरुआत करें ऑक्सीजन से शुरुआत करते हैं और थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो ऑक्सीजन फॉर्मूला होता है O2। क्या बोल रहा है? It is a medical gas required in every health care setting. कोई भी हेल्थ केयर सेटिंग हो, छोटा क्लिनिक हो, बड़ा क्लिनिक हो, हॉस्पिटल हो, कुछ भी हो, वहां चाहिए चाहिए oxygen. And is used for resuscitation, मतलब किसी को पुनः जीवित, पुनः जीवन देना है ना, मरने वाला होता है इंसान, सांस नहीं ले पा रहा है, हम लोग उसे ऑक्सीजन पे रख देते हैं। तो रिससाइटेशन, पुनः जीवित करना है। एंड इनहेलेशनल थेरेपी, देखा होगा जिनको सूंघने में दिक्कत होती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो उनको हम लोग <coughs> ऑक्सीजन लगा देते हैं। Hospital use oxygen when patient face problem, जाहिर सी बात है पेशेंट प्रॉब्लम फेस करता है तो हॉस्पिटल ऑक्सीजन को यूज करेगा। इन ब्रीदिंग एयर, प्रॉब्लम क्या फेस कर रहा है पेशेंट एयर को ब्रीथ करने में, और when lung stop inhaling oxygen such as in life support for artificially ventilated patient.
थोड़ा सा लंबी लाइन हो गई। क्या कहना चाह रहा है, लंग स्टॉप कर दें, लंग इतना ज़्यादा फूले ही नहीं कि अंदर ऑक्सीजन को ले पाया, वो लंग बहुत ज़्यादा नहीं फूल पा रहा है, तो जो ऑक्सीजन हमारे अंदर जाएगी उसके अंदर सी ओ टू भी है, सब कुछ है। तो हम लोग क्या करते हैं, ऑक्सीजन लगाते हैं, प्योर ऑक्सीजन जा रही है तो जितना वो सूंघेगा सब ऑक्सीजन ही जाएगा, तो बॉडी की जो ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाती है। क्लियर है। Life support for artificially ventilated patient, इसको हम कहते हैं आर्टिफिशियली वेंटिलेशन, यानी कि अब वो नेचुरल ऑक्सीजन ना लेकर के आर्टिफिशियली ऑक्सीजन ले रहा है। क्लियर है। प्रिपरेशन की बात करें तो oxygen can be made from hydrogen peroxide, पता है ना क्या होता है hydrogen peroxide, H two O two, which decomposes, जो टूट जाता है स्लोली टू फॉर्म वाटर। ठीक है, हम देख सकते हैं एच टू ओ टू है in presence of manganese dioxide, जो कि एज अ कैटलिस्ट काम करेगा। कैसे काम करेगा, एज अ कैटलिस्ट, और वो ब्रेक कर जाएगा पानी में और ओ टू में। ये मिल गई मेरे को ओ टू गैस। क्लियर है, ठीक है। The rate of reaction can be increase by using catalyst. ये जो रेट होता है एक्चुअली अगर ये कैटलिस्ट ना लगाएँ तो बहुत धीमी प्रोसेस है, लेकिन जैसे कैटलिस्ट लगा देते हैं तो रेट ऑफ रिएक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, मैंगनीज फोर ऑक्साइड यही होता है, यहाँ पर मैंगनीज का जो ऑक्सीडेशन नंबर हो गया वो क्या हो गया, प्लस फोर हो गया, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, manganese four oxide. When manganese four oxide is added to hydrogen peroxide, bubbles of oxygen are given off, बहुत जल्दी जल्दी निकलते हैं। और दूसरी प्रोसेस है by fractional distillation of liquefied air. Air को हम लोग लिक्विड में कन्वर्ट कर लेते हैं, खूब सारा प्रेशर दे करके गैस को लिक्विड बना लेते हैं, फिर उस लिक्विड में से हम लोग क्या निकाल लेते हैं, ऑक्सीजन निकाल लेते हैं। बहुत लंबी प्रोसेस है, ठीक है, वहां पे हमें नहीं जाना है, सिर्फ बताना था कि कैसे कैसे प्रिपेयर होती है। नेक्स्ट देखें अगर हम लोग, आज बहुत बड़ा बड़ा आ रहा है, चलो नेक्स्ट अगर हम लोग देखते हैं इसको तो ये क्या बोलता है, ये कह रहा है फिजिकल प्रॉपर्टी क्या है, कलरलेस है, कोई कलर नहीं है, कोई खुशबू नहीं होती है, ना कोई टेस्ट होता है। जाहिर सी बात है हम लोग रोज ही ऑक्सीजन लेते हैं, कोई है क्या, कुछ नहीं है। अच्छा, ये कलर एक साथ हो गया। एक और है सपोर्ट कंबशन, यानी कि आग जहां लगती है उसको सपोर्ट करता है। केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो जब ये मेटल्स के साथ रिएक्ट कर रहा है, मेटल समझ रहे हो, मैग्नीशियम, कैल्शियम, आयरन वगैरह, तो मेटल ऑक्साइड बनाता है। क्या बनाएगा, उसके ऑक्साइड। जैसे एमजी के साथ रिएक्ट किया मैग्नीशियम ऑक्साइड, कैल्शियम के साथ रिएक्ट किया कैल्शियम ऑक्साइड। हाँ, कई बार वो कुछ नॉन मेटल से भी रिएक्ट करते हैं, तो नॉन मेटल के साथ जब हम इसको हीट करते हैं, यहाँ पे होना चाहिए था ओ टू, तो heated with oxygen burns rapidly producing a non metal oxide. जब नॉन मेटल के साथ इसको हम लोग रिएक्ट करवाते हैं तो भी क्या बनता है, ऑक्साइड ही बनते हैं नॉन मेटल के। जैसे सी के साथ कराया कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर के साथ कराया सल्फर डाइऑक्साइड। क्लियर है बातें, चलें आगे। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास स्टोरेज, स्टोरेज की बात करें अगर तो कह रहा है stored and supplied in metallic cylinders under pressure. तुम लोगों ने शायद देखा होगा हॉस्पिटल वगैरह में जो ऑक्सीजन के सिलेंडर होते हैं काले काले से ऊपर सफेद है ना, इस शेप में रहता है, ऊपर सफेद पुता रहता है, नीचे ब्लैक रहता है। तो मेटेलिक सिलेंडर होता है क्योंकि प्रेशराइज फॉर्म में भरा जाता है तो मेटल ही उस प्रेशर को बियर कर सकता है, संभाल सकता है। तो store and supplied in metallic cylinders under pressure. The shoulder of the cylinder, देखो शोल्डर की बात क्या होगी, यहाँ पर बात चल रही है, जैसे ये सिलेंडर है, देखा होगा इस टाइप से, तो इसका शोल्डर होता है यानी कि ऊपर का हिस्सा होता है, ये होता है व्हाइट और जो बाकी हिस्सा होता है ये होता है ब्लैक, ऊपर जो पेंटिंग होती है, ठीक है ना। तो shoulder of the cylinder should be painted white. क्यों ऐसा? इसलिए according international colour code, coding दे, दे दी गई है। अगर समझ में भी नहीं आ रहा है सिलेंडर कौन सा, कई सारे सिलेंडर कलर नहीं है, कोई समझ में नहीं आएगा ऑक्सीजन, मान लो इसके ऊपर ऑक्सीजन लिखा भी हुआ है और गलती से मिट गया, तो व्हाइट पेंट कहीं से थोड़ा सा बचा होगा, उससे हमें आइडिया लग जाएगा कि ये क्या है, oxygen gas है, ठीक है। And remaining part is painted black, बाकी का हिस्सा हम लोग क्या करते हैं, ब्लैक कलर से पेंट कर देते हैं। The name and symbol of oxygen should also be painted on it. Oxygen का नाम और उसका सिंबल भी इसके ऊपर हमें क्या करना होता है, पेंट करना होता है, ठीक है। यूज की बात करें तो ओके, हाइपोक्सिया जब सांस लेने में दिक्कत हो, एनेस्थीसिया में कई बार साथ में दिया जाता है, आस्थमेटिक पेशेंट सांस लेने में दिक्कत होती है, कार्बन मोनोऑक्साइड की पॉइजनिंग हो जाए, सीओ मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, इसकी अगर पॉइजनिंग हो जाए, बहुत ज्यादा कार्बन मोनोऑक्साइड किसी वजह से सूंघ लिया है, ये केस कहाँ क्रिएट होता है, कहीं आग लग गई है किसी बिल्डिंग वगैरह में और बहुत ज़्यादा धुआं हो गया, तो जब सूंघता है तो उसके अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड बहुत ज़्यादा चली जाती है पेशेंट के अंदर, उसको फिर सांस लेने में होने लगती है दिक्कत, तब हम किसका इस्तेमाल करते हैं, ऑक्सीजन का, ठीक है। बात करें, ठीक है, फॉर्मुलेशन की, तो फॉर्मुलेशन की बात करें तो गैस के ही रूप में आता है, किसी और रूप में नहीं आता। ब्रांड्स की बात करें तो ई जेड ओ एक्स के नाम से ब्रांड मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर होगी बातें ऑक्सीजन को लेके, ठीक है, आगे चलते हैं। और नेक्स्ट है हमारे पास carbon dioxide. क्या है carbon dioxide? Carbon dioxide is used as an insufflation gas, ठीक है, and as a cryotherapy agent. Cryotherapy जो क्रायो मतलब जो ठंडक है ना, कुछ ऐसी थेरेपी होती है इसमें टिश्यूज वगैरह को बहुत ज़्यादा ठंडा कर दिया जाता है, उनमें भी इसका इस्तेमाल होता है। Carbon dioxide commonly used as insufflation gas for minimal invasive surgery, ठीक है ना। इनसफलेशन का मतलब क्या है, देखो वर्ड बार बार आ रहा है। कभी क्या तुम लोगों ने एंडोस्कोपी कराई है?
एंडोस्कोपी में क्या होता है, एक वायर सा रहता है, ऐसे मुंह में डाल दिया जाएगा, ठीक है ना, या एनएस के रास्ते आंतों में डाला जाता है। तो होता क्या, हमारे ऑर्गन्स ना ऐसे रहते हैं चिपके चिपके से, तो उसके आगे एक हल्का सा पाइप रहता है, छेद रहता है, उसके थ्रू CO2 को भेजा जाता है। CO2 जैसे अंदर जाती है तो हमारा जो पाइपिंग सिस्टम है बॉडी का, वो क्या होता है, प्रेशर से खुल जाता है इस तरीके से। बात समझ में आ रहा है? हमारी बॉडी के जो पाइपिंग सिस्टम है, जब एंडोस्कोपी के लिए पाइप नली डाली जाती है तो वो ऐसे है ना, काफी सुकड़े सुकड़े से रहते हैं, कंप्रेस रहते हैं, वो oxygen gas से खुल जाएंगे, फैल जाते हैं, और जो आगे कैमरा लगा होता है वो ईजिली देख पाता है कि किसी पार्ट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। दैट इज कॉल्ड इंसफ्लेशन। फुलाने के लिए, किसके लिए? फुलाने के लिए। कहां कहां फुलाया जाता है? लेप्रोस्कोपी, एंडोस्कोपी, एथ्रोस्कोपी, है ना, जितने भी स्कोपिक वाले वर्ड है, जितनी भी चीजों में बॉडी के अंदर पाइप डाल के चेक किया जाता है, उन सब में CO2 डाल करके उस पार्ट को फुला दिया जाता है ताकि स्पेस हो जाए और कैमरा अच्छे से सबको देख पाए। To enlarge and sterilize the body cavity, देखो कैविटी, जो बॉडी की कैविटीज हैं, कैविटीज मतलब होल्स है ना, उसको बड़ा करने के लिए। Provide better visibility of surgical area. मान लो है ना, कभी तुम लोगों ने देखा लेप्रोस्कोपी वगैरह जो कराते हैं, हल्का सा कट लगा देते हैं पेट पे, अंदर पाइप डाल देते हैं और उसके थ्रू भी कटिंग कटिंग करते हैं, जो ऊपर से हमें नहीं दिख रहा होता है, और CO2 gas उसको क्या करती है, हमारी बॉडी को पार्ट को ऐसे फुला के रखती है। तो ठीक है, सीधा सा काम है, जहां जहां पर हमको बॉडी के ऑर्गन्स को फुलाना होता है, हम देख नहीं पा रहे हैं अंदर, तो कैमरा जाता है अंदर साथ में, तो वहां वहां हम इसका इस्तेमाल करते हैं। प्रिपरेशन की बात करें, when calcium carbonate treated with acid, calcium carbonate को HCl के साथ मिला दो, ये CO2 gas बाहर निकालेगा, साथ में कैल्शियम क्लोराइड और वाटर भी बाहर निकल जाएगा, ठीक है ना, कैल्शियम कार्बोनेट। फिर कैल्शियम कार्बोनेट को हीट कर दें, अगर हम लोग क्या कर दें, हीट कर दें कैल्शियम कार्बोनेट को या सोडियम कार्बोनेट को, तो भी इसके अंदर से क्या निकल आएगी, CO2 gas निकल आती है। व्हेन कोक और कोल बर्न इन एयर, कोयला जलेगा, ठीक है, उसके अंदर कार्बन होती है, कार्बन होता है ना, कार्बन जब ऑक्सीजन के कॉन्टेक्ट में आएगा तो क्या बन जाएगा, अगेन CO2 बन जाएगा। तो ये इसकी क्या है प्रिपरेशन, हम इस कई तरीके से इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं। आगे देखते हैं फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें अगर हम लोग, तो फिजिकल प्रॉपर्टी हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर कलरलेस है, ऑर्डरलेस है, सॉल्युबल इन वाटर है। केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड जब वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो क्या देता है, कार्बोनेट देगा। क्या देगा, कार्बोनेट्स। अच्छा, एच, आ, ये एच टू सी ओ थ्री है, इसको हम लोग कार्बोनिक एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, कार्बोनिक एसिड कहते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जब NaOH, यानी कि NaOH क्या चीज है, अल्कली, NaOH को हम लोग क्या कहते हैं, alkali, to give carbonate and bicarbonate. देखो NaOH के साथ रिएक्ट किया तो एक Na हट गया, ठीक है, और NaOH, ये CO था, O यहाँ आया, NaH ये पूरा यहाँ के जुड़ गया, NaHCO3, this is bicarbonate. फिर वापस से NaOH इसके साथ रिएक्ट करेगा, जो Na है उसको फिर हटा, सॉरी H को फिर हटा देगा, तो ये बन जाएगा सोडियम कार्बोनेट। तो ये कार्बोनेट है जिसमें कोई भी H नहीं है, एक H अगर मौजूद है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, बाई कार्बोनेट। बात समझ में आ रही है, ये नाम समझ लेना थोड़े से, ठीक है ना। तो कार्बन डाइऑक्साइड को अल्कली सोडियम हाइड्रोक्साइड का रिएक्ट कराएँगे तो क्या मिलने वाला है, सोडियम बाइकार्बोनेट। और फिर वापस से ये सॉल्यूशन के अंदर मौजूद है, वापस से NaOH के साथ रिएक्ट कर जाएगा तो मेरे को क्या मिल जाएगा, सोडियम कार्बोनेट मिल जाएगा। क्लियर है, सिंपल है, गैसेस में कुछ बहुत ज्यादा नहीं है। स्टोरेज की बात करें, सेम कंडीशन है, stored and supplied in compressed form, पिचका करके काफी ज्यादा प्रेस करके रखते हैं। शोल्डर ऑफ द सिलेंडर, यानी कि वही मेटेलिक सिलेंडर होता है इसके केस में भी, और उसका जो शोल्डर होता है पेंटेड ग्रे, इस बार व्हाइट ना करके उसका शोल्डर को हम लोग क्या करते हैं, ग्रे पेंट करते हैं। The name and symbol CO2 should be stencilled with paint. अच्छा ठीक है, थोड़ा सा वर्डिंग थी, स्टेंसिल ना लिख करके सीधा लिख दो कि name and symbol of CO2 should be written on the cylinder with the help of paint, ऐसे लिख दो, ठीक है ना। स्टेंसिल वर्ड को हटा दो, शुड बी, इसको हटा करके अगर टफ लगता है वर्ड ये तो लिख दो रिटर्न विद पेंट लिखा जाता है। यूज की बात करें, it is used as respiratory stimulant, यानी कि जब रेस्पिरेशन रेस्पिरेशन स्टिमुलेंट मतलब कि हमको अगर सांस बहुत ज़्यादा लेनी है तो थोड़ी सी CO2 डाल दो, हम लोग बहुत तेज से सांस लेने लगते हैं, यानी कि रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट हमें एक्साइट कर देगा। Which stimulate the respiratory and cardio accelerator centre. हमारे ब्रेन में एक्चुअली जैसी ही CO2 की मात्रा हमारी बॉडी में बढ़ जाती है तो हमारा होता है क्या, ब्रेन के अंदर एक सेंटर मौजूद होता है जिसको हम रेस्पिरेटरी सेंटर कहते हैं। वो क्या करेगा, एक्साइट कर देगा और हम लोग तेज तेज सांस लेने लगते हैं। जैसे देखा जब हम लोग रनिंग वगैरह करते हैं तो हमारी बॉडी में ऑक्सीजन की कमी नहीं होती है, हमारी बॉडी में CO2 बढ़ जाता है क्योंकि सेल बॉडी बहुत तेजी से काम करने लगती है, तो जो CO2 की मात्रा बॉडी में ज़्यादा बनने लगती है। CO2 बढ़ता है तो वो जाकर के ब्रेन में ब्लड के थ्रू ब्रेन में पहुंचता है, तो ब्रेन को इंडिकेशन मिल जाता है कि बॉडी के अंदर CO2 की मात्रा बढ़ गई है। इससे होता क्या है, हम लोग तेज तेज सांस लेने लगते हैं, तो वो हमको कंट्रोल करता है कि बॉडी को अब CO2 को बाहर निकालना है, ठीक है। तो रेस्पिरेटरी सेंटर कहा गया है। और भाई सांस लेने के लिए क्या है, हार्ट बीट बहुत तेज हो जाएंगी, तेज दिल तेज धड़केगा, तो कार्डियो एक्सेलरेटर सेंटर कहा जाता है। Mixture of carbon dioxide and oxygen used in, again ये भी कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग में ऑक्सीजन के साथ इस्तेमाल किया जाता है। फॉर्मुलेशन मार्केट में गैस की तरह ही आ रही है, ब्रांड की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड के नाम से डायरेक्ट ये मिल जाता है, ठीक है, कुछ इसमें बहुत ज़्यादा नहीं है।
नेक्स्ट देखें, तीसरा जो है nitrous oxide is an inhaled gas used as a pain medication. इसको भी सूंघा जाता है, इनहेल्ड गैस है मतलब कि हम लोग इसको सूंघ रहे हैं। कहाँ इस्तेमाल होता है? पेन मेडिकेशन, जहाँ दर्द हो रहा हो वहाँ पर हम लोग नाइट्रस ऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं, together with other medication for anaesthesia. और कई बार हम एनेस्थीसिया के साथ इसको भी इस्तेमाल में लाते हैं, कुछ कारण होते हैं, ठीक है। कॉमन यूजेस इंक्लूड, कहां पर इसका इस्तेमाल हो रहा है? चाइल्ड बर्थ, है ना, जब चाइल्ड बर्थ हो रहा होता है तो बहुत तेज पेन होता है, उस पेन से राहत दिलाने के लिए हम लोग क्या है, नाइट्रोजन गैस को जो लेडी डिलीवरी कर रही होती है उसको सुंघा देते हैं। ट्रॉमा, ठीक है, ट्रॉमा मतलब पता ही है, बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो गई है, कंडीशन ख़राब है, दर्द चोट बहुत भयानक लग गई है और बहुत तेज़ बॉडी में पेन है, तो इसका इस्तेमाल कर लेते हैं। And a part of end of life care, कई बार ऐसा होता है कुछ क्रिटिकल केसेस हो जाते हैं, पता है कि अगला इंसान जाने वाला है, उस केस में होता क्या है, कुछ और चीज़ें होती है तो वहाँ पर भी इसका नाइट्रस ऑक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से नाइट्रस ऑक्साइड का हम लोग कई जगह यूज कर सकते हैं। प्रिपरेशन की बात करें तो by thermal decomposition of ammonium nitrate, ammonium nitrate, इसको हीट कर देंगे, नाइट्रस ऑक्साइड और साथ में क्या मिल जाएगा, पानी मिल जाएगा। अमोनियम नाइट्रेट को हीट करेंगे तो नाइट्रस ऑक्साइड और पानी हमको साथ में मिल जाएगा। When sulfamic acid, this is your sulfamic acid, is heated with nitric acid, HNO3, this is your nitric acid, इसके साथ हम लोग इसको हीट कर देंगे। हीट के लिए हम लोग यहाँ सिंबल लगा देते हैं, ठीक है। क्या मिल जाएगा हमको, नाइट्रस एसिड, ये हमारा मेन। अच्छा मैं एक चीज बता दूं, मैं अगर कई बार ये साथ के प्रोडक्ट याद ना आ रहे हैं कोई बात नहीं, मेन प्रोडक्ट जो बन रहा है वो याद होना चाहिए। Physical property colourless, odourless, sorry odour होता है इसका, स्वीट ऑर्डर है और स्वीट टेस्ट होता है, स्वीट ऑर्डर और स्वीट टेस्ट होता है। इस चक्कर में आदमी इसे काफी ज्यादा नाइट्रस लाफिंग गैस भी कहते हैं, सूंघ लेता है बड़े मजे मजे में, और फिर हंसते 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 हालत खराब होती है। खैर केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो 600 डिग्री सेंटीग्रेड पे क्या होता है, ये टूट जाएगा नाइट्रोजन में और ऑक्सीजन में। अगर इसको बहुत ज़्यादा हीट कर दोगे तो ये नाइट्रोजन ऑक्सीजन में टूट जाएगा। N2 जो होता है it reduces to nitrogen when pass through red hot copper. अगर कॉपर से इसको हम लोग क्या कराएं, पास करा दें बहुत तेज गर्म कॉपर के ऊपर से, तो ये ब्रेक कर जाता है, यानी कि कह सकते हैं कॉपर को ऑक्सीडाइज कर देगा और खुद रिड्यूस हो गया, अपने अंदर से ऑक्सीजन को बाहर निकाल देता है। स्टोरेज की बात करें तो सेम है, गैस है, मेटल सिलेंडर चाहिए होंगे, stored and supplied in metal cylinder. तो हम देख सकते हैं सबके अंदर जो स्टोरेज कंडीशन है तीनों के अंदर सेम है, फर्क है केवल पेंट का। यहां पर जो हम पेंट करते हैं वो क्या करते हैं, ब्लू करते हैं। ऑक्सीजन में व्हाइट था, कार्बन डाइऑक्साइड में ग्रे था, यहां पर क्या है, ब्लू है। द नेम एंड सिंबल, बाद बाकी सारी चीजें सब में सेम है। Name and symbol should be painted on it, name और सिंबल को उसके ऊपर पेंट करना जरूरी है।
क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं यूजेस। यूजेस की बात करें एज एन एनेस्थीसिया, एनेस्थीसिया के उसमें भी इस्तेमाल होता है। Oxygen and nitrous oxide mixture used for pain relief during child birth, यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड के साथ हम लोग ऑक्सीजन का भी इस्तेमाल करते हैं। लो कंसंट्रेशन में अगर इसका कंसंट्रेशन हल्का रखा जाए तो ये रिड्यूस कर देता है सेंसिटिविटी ऑफ पेन, मतलब पेन के जो हमारे लिए पेन की जो सेंसिटिविटी होती है उसको काफ़ी हद तक कम कर देगा। एंड मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, ये एक तरह की हार्ट की डिजीज है, ठीक है ना, उसमें भी इसका हम लोग क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। फॉर्मुलेशन की बात करें तो मेडिसिनल गैस की तरह ही इसका इस्तेमाल होता है, और ब्रांड नेम की बात करें मार्केट में तो नाइट्रस ऑक्साइड के नाम से ही ये हमको मिल जाता है। क्लियर है? ओके, तो ये हमारे पास chapter number third lecture number five था medicinal gases, और चैप्टर नंबर थर्ड हमारा आज फिनिश हो जाता है। ठीक है, तो आ, बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर लेक्चर रोज डालिए। मैं थोड़ा सा बात कर लूँ आप लोगों से, लेक्चर रोज डालना बेटा पॉसिबल नहीं हो पाता है। कारण ये है कि एक लेक्चर को तैयार करने में पहले कंटेंट ढूंढना होता है, फिर टाइप करना होता है, टाइप करके फिर उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके फिर मैं लेक्चर लेता हूँ, लेक्चर को फिर मैं क्या करता हूँ, अपलोड करूँगा। तो ये पूरी प्रोसेस में क्या होता है, कम से कम मान के चलो ये छोटा लेक्चर था, तीन ही थे उधर, तीन ही इसके अंदर क्या थे, कंपाउंड थे, बाकी सब में लगभग पाँच पाँच छः छः ऐसे रहते हैं, तो कम से कम पाँच घंटा मिनिमम लग जाता है। अब दिन में पाँच घंटे, उसके बाद मेरे को थोड़ा सा कुछ और भी काम होते हैं तो थोड़ा सा डिले हो जाता है। मैं कोशिश करूँगा एटलीस्ट दो दिन में तो एक लेक्चर आ ही जाए, ठीक है, हर हालत में। और परेशान ना हो, मैं पूरा कोर्स, कोशिश मेरी ये है फेब से पहले पहले पूरा कोर्स निपटा दूंगा, और मार्च अप्रैल मेरे ख्याल से मई में जाकर के तुम लोगों के पेपर होंगे, ठीक है। तो परेशान बिल्कुल ना हो, मेरी तरफ से मैं जिम्मेदारी ले रहा हूँ कि पूरा कोर्स तुम लोगों को ऑनलाइन मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। और एक चीज़, कुछ बच्चे चाह रहे हैं कि इसका बैकग्राउंड वाइट हो जाए। वाइट बैकग्राउंड में होता क्या है, ये एलईडी की लाइट सीधा चेहरे पे आती है तो सर में दर्द होने लगता है, ठीक है। तो कोशिश करो, आ, इसको मैं फिर से भी कहूँगा, इसको प्रिंट आउट निकालने के बजाय इसके लिंक तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे ही रहा हूँ, उसको तुम लोग मोबाइल में निकाल के लोड कर लो और फिर खुद से जब लेक्चर देख लिया तो उसको खुद से एक बार लिखो, ठीक है। लेक्चर देखोगे थर्टी फोर्टी मिनट्स के होते हैं, उसके बाद जब लिख कर एक बार खुद से देख लोगे वो थर्टी फोर्टी मिनट की प्रोसेस हो जाएगी, दिमाग में एकदम चीज़ें सेट हो जाएंगी। पढ़ने के लिए करो, मतलब मेहनत तो देखो करनी पड़ेगी, मेहनत करोगे तो कुछ एक्स्ट्रा अर्न ही कर लोगे, और केवल प्रिंट आउट निकाल लिया फिर उसको केवल कर रहे हो तो उसमें देखो खुद की राइटिंग में एक अलग ही मजा रहेगा, उसमें कुछ तुम अपनी तरफ से जोड़ भी पाओगे, ठीक है। तो ये कुछ लिमिटेशंस हैं, मेरी तरफ से, लेकिन हाँ इससे तुम लोगों की पढ़ाई में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। मैं अपनी तरफ से जो लोग बच्चे मेरे ऊपर डिपेंडेंट हैं, काफ़ी हद तक डिपेंडेंट हो रहे हैं या हो गए हैं, मैं उनको निराश नहीं करूंगा। मैं उन लेक्चर से मान के चलो पेपर से कम से कम दो से तीन, यानी कि फेब एंड तक मेरा टारगेट है, उससे पहले पहले टारगेट पहले मैंने जैन का बनाया था, लेकिन शायद कुछ कारण रहेगा, जैन में शायद बिजी हो सकता हूँ कुछ टाइम के लिए मैं, तो इसलिए फेब एंड का मैंने टारगेट बनाया। उससे पहले तुम्हारा पूरा pharmaceutical chemistry का कोर्स मैं ऑनलाइन आपको अवेलेबल करवा दूंगा, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करें और मेरे तरीके से करेंगे तो मैं गारंटी ले रहा हूं तुम्हारे नंबर इतने अच्छे आएंगे जितना कि तुमने उम्मीद भी नहीं करी थी। तरीका वही रहेगा, लेक्चर देख लिया, ठीक है, नोट्स डाउनलोड कर लो, फिर उन नोट्स को एक बार लिख, लिखते जाओ और याद करते जाओ। मैं ये नहीं कह रहा कि प्रिपरेशन और केमिकल प्रॉपर्टीज एक बार में याद हो जाएगी, काफी हद तक दिमाग में सेट हो जाएंगी, डबल रिवीजन दिन के दिन हो जाएगा। क्लियर है? तो मेहनत करनी है, चीजें रिवाइज करनी है, रिवाइज करोगे तो ज्यादा से ज्यादा चीजें दिमाग में आती चली जाएंगी। तो revision is the best method of preparation, पता ही है ये चीज बच्चों वाली चीज है, ठीक है। तो पढ़ना है, ऑल द बेस्ट।